Welcome back everyone, welcome. Start करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन है, किस चार्टर एक्ट के तहत गवर्नर जनरल को अपनी परिषद के निर्णय को रद्द करने का अधिकार मिल गया? कौन सा था वो चार्टर एक्ट? देखिए चार चार्टर एक्ट हुए, सत्रह सौ तिरानवे का चार्टर, अठारह सौ तेरह का चार्टर, अठारह सौ तैंतीस, फिर अठारह सौ तिरपन का चार्टर। इसका आंसर क्या है फिलहाल? ऑप्शन नंबर डी, सत्रह सौ तिहत्तर का चार्टर एक्ट। तो देखिए सत्रह सौ तिरानवे के चार्टर एक्ट के तहत गवर्नर जनरल को अपनी परिषद के निर्णय को रद्द करने का अधिकार मिल गया। साथ ही बम्बई तथा मद्रास पर गवर्नर जनरल के नियंत्रण को स्पष्ट कर दिया गया और इस एक्ट के द्वारा यह भी तय हुआ कि बोर्ड ऑफ कंट्रोल के सदस्यों का वेतन भारतीय कोष से दिया जाएगा। इससे रिलेटेड एक प्रश्न पूछा है, उसका आंसर क्या है? सत्रह सौ तिरानवे का चार्टर एक्ट है। क्वेश्चन नंबर टू है, अठारह सौ तेरह के चार्टर एक्ट के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तीन तीन स्टेटमेंट है यहाँ पर, बताना कि इनमें से कौन सा सही है। तो कंपनी के भारतीय व्यापार के एकाधिकार को समाप्त कर दिया गया, यद्यपि उसका चीन से व्यापार एवं चाय के व्यापार पर एकाधिकार बना रहा। ईसाई धर्म प्रचार को, को आज्ञा प्राप्त करके भारत में धर्म प्रसार के लिए आने की सुविधा प्राप्त हो गई और ब्रिटिश व्यापारियों को भारत आने तथा बसने की अनुमति प्रदान कर दी गई। ब्रिटिश व्यापारियों को भारत आने की और बसने की अनुमति भी प्रदान कर दी गई थी क्या अठारह सौ तैंतीस के चार्टर एक्ट के तहत? बिल्कुल करेक्ट है तीनों के तीनों स्टेटमेंट। इसका आंसर हो जाएगा option number D one two three. तो देखिए उपरोक्त तीनों कथन जो है वो सही हैं। उपरोक्त प्रावधानों के अतिरिक्त अठारह सौ तेरह के अधिनियम के तहत कंपनी की आय से भारतीयों की शिक्षा के लिए प्रतिवर्ष एक लाख रुपए खर्च करने की व्यवस्था की गई। ये मोस्ट इम्पोर्टेंट लाइन है, इसको याद रखिए। हर साल एक लाख रुपए खर्च करे जाएंगे किसके ऊपर? भारतीयों की शिक्षा के ऊपर। कौन से चार्टर अधिनियम के तहत? अठारह सौ तेरह के चार्टर अधिनियम के तहत। कंपनी के भागीदारों को भारतीय राजस्व से साढ़े दस प्रतिशत लाभांश दिए जाने की व्यवस्था की गई और कंपनी को अगले बीस वर्षों के लिए भारतीय प्रदेशों पर तथा राजस्व पर नियंत्रण का अधिकार दे दिया गया, किंतु स्पष्ट कर दिया गया कि इससे क्राउन के प्रभुत्व पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। उल्लेखनीय है कि भारत में अंग्रेजी राज्य की संवैधानिक स्थिति को पहली बार स्पष्ट किया गया और सभी अंग्रेज व्यापारियों को भारत से व्यापार करने की छूट दे दी गई।
क्वेश्चन नंबर थ्री है, अठारह सौ तैंतीस के चार्टर एक्ट के संदर्भ में कुछ स्टेटमेंट है यहाँ पर, और बताना है कि इनमें से कौन सा गलत है। इन तीन में से कौन सा गलत है? तो देखिए, इस एक्ट द्वारा कंपनी के व्यापारिक अधिकार को पूर्णतः समाप्त कर दिया गया। पूर्णतः समाप्त हो गया था 1833 के चार्टर एक्ट के तहत। अब देखिए, इसके द्वारा भारत में सरकार का वित्त कौमा विधायी तथा प्रशासनिक रूप से विकेंद्रीकरणीय करने का प्रयास किया गया और बंगाल का गवर्नर जनरल अब भारत का गवर्नर जनरल हो गया। तो बिल्कुल 1833 के चार्टर एक्ट के तहत बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया और इसको द्वारा भारत में सरकार का वित्त विधायी तथा प्रशासनिक रूप से केंद्रीकरण करने का प्रयास किया गया, भी करेक्ट है। इस एक्ट के द्वारा कंपनी के व्यापारिक एकाधिकार को पूर्णतः समाप्त कर दिया गया, भी सही है। सबसे ज़्यादा पूछने वाले स्टेटमेंट ये हैं और ये हैं, इनको हमेशा याद रखिए। तो सारे के सारे तो करेक्ट है, इसमें तो डी हो जाएगा, उपरोक्त में से कोई भी गलत नहीं है। तो देखिए, उपरोक्त सभी कथन जो है वो सही हैं। 1833 के चार्टर एक्ट द्वारा भारतीय कानून को संचालित और संहिताबद्ध तथा सुधारने की भावना से एक विधि आयोग की नियुक्ति की गई। इस एक्ट द्वारा भारत में सरकार का वित्त विधायी तथा प्रशासनिक रूप से विकेंद्रीकरण करने का प्रयास किया गया। बंगाल का गवर्नर जनरल और भारत का गवर्नर जनरल बन गया और गवर्नर जनरल को कंपनी के सिविल तथा फौजदारी कार्यों के नियंत्रण तथा निर्देशन का अधिकार मिल गया। तो गवर्नर जनरल के पास सिविल अधिकार भी आ गए हैं देखिए, और फौजदारी अधिकार भी आ गए हैं, दोनों के दोनों आ गए हैं 1833 के चार्टर एक्ट के तहत। क्वेश्चन नंबर फोर है, अठारह सौ तिरपन के चार्टर एक्ट के प्रावधानों के संदर्भ में कुछ स्टेटमेंट है यहाँ पर। तो गवर्नर जनरल की परिषद में कानून निर्माण में सहायता देने के लिए छः नए सदस्यों की नियुक्ति की गई। कंपनी के डायरेक्टरों की संख्या 18 से बढ़ाकर 24 कर दी गई, जिसमें छः क्राउन द्वारा मनोनीत होते थे। देखिए, पहला वाला करेक्ट है, गवर्नर जनरल की परिषद में कानून निर्माण में सहायता देने के लिए छः नए सदस्यों की नियुक्ति की गई। दूसरा गलत है, क्योंकि क्योंकि कंपनी के डायरेक्टरों की संख्या 24 से घटाकर 18 करी गई है, ना कि बढ़ाकर। बाकी छः क्राउन द्वारा मनोनीत होते थे इनमें से। तो करेक्ट यहाँ पर दूसरा तो होगा नहीं, केवल पहले ही है। तो देखिए, अठारह सौ तिरपन के एक्ट द्वारा कंपनी के डायरेक्टरों की संख्या 24 से घटाकर 18 करी गई है, ना कि 18 से बढ़ाकर 24, जिनमें से छः क्राउन द्वारा मनोनीत किए जाते थे। तो दूसरा वाला गलत हो गया। इसके अतिरिक्त इस एक्ट के तहत भारतीय विधि आयोग के पुनरीक्षण के लिए इंग्लैंड में विधि आयोग का गठन किया गया। ध्यान से सुनिएगा क्या क्या हो रहा है। इसके अतिरिक्त देखिए, इस एक्ट के तहत भारतीय विधि आयोग का निरीक्षण होगा और इसके लिए क्या हो रहा है, इंग्लैंड में विधि आयोग की स्थापना हो रही है। कंपनी को भारतीय प्रदेशों को जब तक संसद ना चाहे तब तक के लिए अपने अधीन रखने की अनुमति दे दी गई।
तो कंपनी के जो प्रदेश हैं, भारत के जो प्रदेश हैं वो कंपनी के अधीन हो गए जब तक संसद ना चाहे तब तक। क्वेश्चन नंबर फाइव है, अब तक, अब भारत का शासन, अब भारत का शासन ब्रिटिश सामग्री की ओर से भारत राज्य सचिव मतलब secretary of state for India को चलाना था, जिसकी सहायता से, जिसकी सहायता करने के लिए पंद्रह सदस्यीय भारतीय परिषद मतलब इंडियन काउंसिल का गठन किया गया। अब भारत के शासन से संबंधित सभी कानूनों पर भारत सचिव की स्वीकृति अनिवार्य कर दी गई, जबकि भारत परिषद केवल सलाहकारी प्रकृति की थी। इस पूरे के पूरे प्रश्न का उत्तर सिर्फ एक लाइन से निकाल सकते हो आप। संबंधित भारत के शासन से संबंधित कानूनों पर भारत के सचिव की स्वीकृति अनिवार्य कर दी गई। तो क्या पढ़कर आया, अगर थोड़ा बहुत जीएस पढ़ी होगी तो इस लाइन को सुनकर। महारानी विक्टोरिया की उद्घोषणा, तो इसका क्या हो जाएगा? 1858 के भारत सरकार अधिनियम से, ऑप्शन नंबर सी। किसने पढ़ा? इलाहाबाद में लॉर्ड कैनिंग ने। तो उपरोक्त कथन अठारह सौ अट्ठावन के भारत सरकार अधिनियम से संबंधित है। इस एक्ट के द्वारा पिट्स इंडिया एक्ट की द्वैध शासन व्यवस्था को समाप्त कर दिया गया। और इसके अन्य प्रावधान क्या हैं? डायरेक्टरों की सभा मतलब कोर्ट ऑफ डायरेक्टर और नियंत्रण बोर्ड मतलब बोर्ड ऑफ कंट्रोल को समाप्त कर दिया गया और उनके समस्त अधिकार भारत सचिव के पास आ गए। अब गवर्नर जनरल में क्राउन के प्रतिनिधि के रूप में कार्य करने लगा गवर्नर जनरल तथा उसे वायसराय की उपाधि दे दी गई और अनुबद्ध सिविल सेवा में नियुक्तियाँ खुली प्रतियोगिता द्वारा की जाने लगी। अब प्रश्न है अठारह सौ अट्ठावन के विक्टोरिया घोषणा पत्र के संदर्भ में। एक ही बात है, यहाँ पर जो बात कही गई है भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन का या फिर अठारह सौ अट्ठावन के विक्टोरिया घोषणा पत्र। अब देखिए, लॉर्ड कैनिंग को भारत का प्रथम वायसराय तथा गवर्नर जनरल नियुक्त किया गया 1858 के एट के तहत। अंग्रेजी प्रदेशों का भारत में विस्तार बंद किए जाने का निर्णय लिया गया। सरकारी पदों पर नियुक्ति योग्यता के आधार पर किए जाने का निर्णय लिया गया। भारतीयों के सामाजिक व धार्मिक मामलों में हस्तक्षेप नहीं किए जाने का निर्णय लिया गया। निर्णय तो लिया गया, ये सारे के सारे हुए, मतलब निर्णय ऐसा निर्णय के तौर पर रहा, लेकिन कुछ सुधार आया ही नहीं। तो देखा जाए तो डी हो जाएगा इसका उत्तर, सब निर्णय में ही रह गया ये। तो उपरोक्त सभी कथन सत्य हैं। विक्टोरिया घोषणा पत्र 1858 से संबंधित। इनके अतिरिक्त इस घोषणा पत्र द्वारा भारत का शासन कंपनी से लेकर ब्रिटिश क्राउन के अधीन कर दिया गया, जिसमें रियासतों के संबंध में यह घोषणा भी की गई कि कंपनी द्वारा भारतीय रियासतों से की गई संधियों का पूर्णतः सम्मान किया जाएगा तथा देसी नरेशों के अधिकार तथा सम्मान की रक्षा की जाएगी।
क्वेश्चन नंबर सेवन है, अठारह सौ इकसठ के भारतीय परिषद अधिनियम के प्रावधानों के संदर्भ में कौन सा गलत है इनमें से? अठारह सौ इकसठ के बारे में बात हो रही है, भारत परिषद अधिनियम। तो गवर्नर जनरल की कार्यकारी परिषद में विभागीय व्यवस्था मतलब पोर्टफोलियो लागू की गई। गवर्नर जनरल अपनी परिषद द्वारा पारित किसी भी अधिनियम पर वीटो कर सकता था। इंडियन हाई कोर्ट एक्ट आया, जिसके द्वारा बंगाल, मद्रास व बम्बई में एक एक हाई कोर्ट की स्थापना की गई। और वायसराय की कार्यकारिणी में एक पांचवा सदस्य आर्थिक मामलों पर सलाह देने के लिए नियुक्त किया गया। अब इन चार में से गलत है कोई ना कोई, ऑप्शन के हिसाब से देख लीजिए। देखिए पहला तो करेक्ट है, दूसरा भी करेक्ट है, तीसरा भी करेक्ट है, चौथा गलत है, क्योंकि वायसराय की कार्यकारिणी में एक पाँच सदस्य वाली आर्थिक मामलों पर वायसराय की कार्यकारिणी में एक पांचवा सदस्य पांचवा सदस्य आर्थिक मामलों पर सलाह देने के लिए नियुक्त किया गया। ये वाला गलत है, क्योंकि आर्थिक मामलों पर नहीं या वित्त मामलों पर नहीं, वो कानूनी मामलों पर सलाह देने के लिए किया गया था उसका, उसकी नियुक्ति। तो गलत है ये वाला स्टेटमेंट। तो गलत हमको ढूंढना है, केवल चार गलत है यहाँ पर बी। तो देखिए कथन चार गलत है, क्योंकि वायसराय की कार्यकारिणी में एक पांचवा सदस्य सम्मिलित किया गया जो विधिवेत्ता होता था, मतलब कानून से संबंधित होता था, ना कि वित्त विभाग से। क्वेश्चन नंबर एट है, अठारह सौ बयानवे के भारत परिषद अधिनियम की पृष्ठभूमि के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तीन तीन स्टेटमेंट यहाँ पर बताना कि कौन सा सही होगा। तो अठारह सौ इकसठ में स्थापित विधान परिषदों में जो गैर सरकारी सदस्य थे वे जनता का प्रतिनिधित्व नहीं करते थे। ऐसे में सुधारों की मांग की जाने लगी। लॉर्ड लिटन की नीतियाँ कौमा अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी का भारतीय भाषा समाचार पत्र अधिनियम तथा भारतीय शस्त्र अधिनियम ने जनता में रोष पैदा कर दिया। और तीसरा स्टेटमेंट है, कांग्रेस ने मांग की कि विधान परिषदों का सुधार व विस्तार किया जाए तथा इन परिषदों में विचार के लिए बजट प्रस्तुत किया जाए। तो अठारह सौ बयानवे के संदर्भ में भारत परिषद अधिनियम के संदर्भ में सत्य यहाँ पर तीनों के तीनों स्टेटमेंट हैं। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। तो देखिए उपरोक्त तीनों कथन सत्य हैं। उपरोक्त के अतिरिक्त इस अधिनियम में, किस अधिनियम में? अठारह सौ बयानवे के भारत परिषद अधिनियम में लॉर्ड लिटन के प्रशासन से सरकार के प्रति भारतीयों में कटुता बढ़ गई और इस प्रशासन पर यह आरोप लगा कि उसने भारतीयों को और निशक्त बना दिया है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, निम्नलिखित में से किस अधिनियम की आलोचना करते हुए दादा भाई नौरोजी ने कहा कि इसमें किसी सदस्य को कोई प्रस्ताव प्रस्तुत करने का अधिकार नहीं होगा, ना ही वित्त विचार विनियमन ना ही वित्त विचार विनियमन में सदन का मत विभाजन मांगने का और ना ही इस अधिनियम के अधीन बनाए गए नियमों अथवा इनके अधिकार द्वारा दिए गए प्रश्नों के उत्तर में ऐसा करने का अधिकार होगा। इस एक्ट के अधीन बनाए गए नियमों को समाप्त करने अथवा इनमें परिवर्तन करने का अधिकार उस सभा को नहीं होगा जो कानून अथवा नियम बनाने के लिए बुलाई जाएगी। ये किसके बारे में बोल रहे हैं? दादा भाई नौरोजी, अठारह सौ बयानवे का भारत परिषद अधिनियम, ऑप्शन नंबर बी। तो देखिए ऑप्शन नंबर बी अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में लाहौर अधिवेशन में दादा भाई नौरोजी ने अठारह सौ बयानवे ईस्वी के भारत परिषद अधिनियम की आलोचना करते हुए उक्त शब्द कहे थे। पूछ लिए जाते हैं इस तरह के प्रश्न। क्वेश्चन नंबर दस है, 1909 के भारतीय परिषद एक्ट के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इस अधिनियम के तहत मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन क्षेत्र की व्यवस्था की गई तथा मुसलमानों के लिए आनुपातिक संख्या के अनुसार केंद्रीय व प्रांतीय व्यवस्थापिका सभा में सीटें सुरक्षित कर दी गईं। और दूसरा स्टेटमेंट है, इसके तहत स्त्रियां तथा वे सभी लोग जो 25 वर्ष की आयु से कम हों वोट नहीं दे सकते। 25 वर्ष की से कम तक की आयु के लोग वोट नहीं दे सकते। 1909 का भारत परिषद एक्ट इम्पोर्टेंट है, उसी प्रकार 1919 भी इम्पोर्टेंट है और सारे के सारे मतलब चारों के चारों चार्टर एक्ट भी इम्पोर्टेंट है। इम्पोर्टेंट है 1858 का महारानी विक्टोरिया की घोषणा, या इसको बोलते हैं भारत सरकार अधिनियम, और इम्पोर्टेंट है, मोस्ट इम्पोर्टेंट है 1835 का अधिनियम। ये सारे के सारे कवर कराए जाएंगे, इसलिए प्रैक्टिस करते रहिए हर दिन। तो दोनों के दोनों फिलहाल यहाँ पर करेक्ट हैं। 25 वर्ष से कम आयु का व्यक्ति वोट नहीं दे सकता, सी हो जाएगा इसका उत्तर। किसके तहत? 1909 के अधिनियम के तहत, भारत परिषद अधिनियम या एक्ट के तहत। तो दोनों के दोनों कथन सत्य हैं। उपरोक्त प्रावधानों के अतिरिक्त इस अधिनियम में मुसलमानों की अपेक्षा केंद्र, मुसलमानों की अपेक्षा गैर मुसलमानों के लिए मताधिकार की योग्यता को बढ़ा चढ़ाकर रखा गया था और मत देने के लिए संपत्ति की योग्यता बहुत ऊंची रखी गई थी। इस अधिनियम के तहत भारतीयों को गवर्नर जनरल की परिषद में प्रवेश पाने का अधिकार प्राप्त हुआ और श्री ए सी पी सिन्हा इस परिषद के पहले भारतीय सदस्य बनाए गए। आरंभ में उदारवादी कांग्रेसी नेताओं ने इस अधिनियम का स्वागत किया, किंतु जल्द ही इसे प्रतिक्रियावादी एवं निराशाजनक बता दिया उन्होंने। किसे? 1909 के भारत परिषद अधिनियम को।
इसको इंग्लिश में बोलते हैं इंडिया काउंसिल एक्ट 1909। इसको एक नाम, एक मतलब एक अन्य नाम से जाना जाता है, उससे बहुत सारे सवाल पूछे गए हैं परीक्षाओं में। मार्ले मिंटो अधिनियम, कौन सा अधिनियम? मार्ले मिंटो अधिनियम, और 1919 को बोला जाता है मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड अधिनियम। ये दोनों के दोनों किससे संबंधित हैं? संवैधानिक सुधारों से संबंधित हैं। यह प्रश्न यूपीएससी सिविल सेवा में पूछा जा चुका है, या तो 17 में पूछा है या फिर 2018 में पूछा है। तो 10 प्रश्न थे, इंपॉर्टेंट थे। भारत का इतिहास, संवैधानिक सुधार, अच्छे से इसका रिवीजन कर लीजिएगा। इनमें से ही सारे के सारे प्रश्न मिल रहे हैं यूपीएससी की सिविल सेवाओं में, चाहे वो 2021 में होगी, 22 में, 23 में, 24 में, 25 में, क्योंकि स्टैटिक तो चेंज होगा नहीं है। जो भारत का इतिहास है वो तो वैसे ही रहेगा, चेंज होगी तो क्या करंट अफेयर्स। धन्यवाद।